Invisible Man chapter six Hindi summary. आज क्लब फेस्टिवल था तो हॉल परिवार जल्दी जाग गया। मिस्टर हॉल सरस परिला एक मीठा द्रव लेने ऊपर की ओर गए। अजनबी का दरवाज़ा खुला हुआ था तो मिस्टर हॉल जाँच पड़ताल करने के मकसद से कमरे में घुस गए, पर वहाँ कोई नहीं था। मिसेज हॉल भी छानबीन करने आ गई। वहाँ किसी ने छींका, पर उन दोनों में से कोई भी नहीं छींका था। मिसेज हॉल कमरे में झाँक ही रही थी कि उन्हें लगा जैसे कि कोई उनके पास सांस ले रहा हो। उन्होंने अपने गर्दन के पास किसी के सांसों के होने की आवाज़ सुनी। उन्हें महसूस हुआ कि कोई उनके बगल में है, पर वहाँ पर तो कोई था ही नहीं। अजनबी की पट्टियाँ भी कमरे में ही थीं। मिस्टर और मिसेज हॉल कमरे में थे, तभी वहाँ पड़ा कपड़ा उन पर हमला कर देता है। फिर कमरे का फर्नीचर भी उन्हें चोट पहुँचाने की कोशिश करता है। मिसेज हॉल को लगा कि फर्नीचर में भूतों का वास हो गया है, इसलिए उन्होंने मिस्टर सैंडी वेजर, जो कि वहाँ के एक लोहार थे, उन्हें बुलाया। वह समझदार व्यक्ति थे। उन्होंने हर एक चीज़ की गहन छानबीन की, पर उन्होंने हॉल परिवार की बातों पर यकीन ही नहीं किया और अपने स्तर से जाँच करने की बात कही। पर तभी अजनबी बाहर आ गया, पर किसी ने उसको अंदर जाते हुए इससे पहले नहीं देखा था। वह नीचे आया और सबको घूर कर देखा। सैंडी वेजर के कहने पर मिस्टर हॉल अजनबी से पूछताछ करते हैं, पर अजनबी उन्हें ज़ोर से डांट देता है। Please like and subscribe.